हेलो एवरीवन, तो आज के हम इस वीडियो में देखेंगे asiacup 2023। चूँकि asiacup 2023 इस बार 30 अगस्त से शुरू होने जा रहा है, तो आज के हम इस वीडियो में उसी पर बात करेंगे और इसकी हम हिस्ट्री भी देखेंगे कि asiacup की शुरुआत कब हुई थी। तो आज का हमारा वीडियो इसी पर आधारित है asiacup के बारे में। तो आइए हम वीडियो की शुरुआत कर ले करते हैं। तो पहले हम asiacup की हिस्ट्री जान लेते हैं कि asiacup की शुरुआत कब हुई थी। तो asiacup की स्थापना जो थी वो सन उन्नीस सौ तिरासी में एशिया क्रिकेट काउंसिल यानी कि ACC एशिया क्रिकेट काउंसिल की स्थापना के साथ ही शुरू किया गया था ये। और ये इसका उद्देश्य, asiacup का उद्देश्य है कि एशियाई देशों के बीच बेहतर रिश्तों को बढ़ावा देना। चूँकि asiacup एशियाई देशों के बीच में होता है तो इसका एक उद्देश्य है कि बेहतर रिश्तों को बढ़ावा देना। और ये जो एशियाई है यह है ओडीआई और टी ट्वेंटी के प्रारूप में हर दो साल के अंतराल में आयोजित होता है। यानी कि जो asiacup है वो हर, हर दो सालों में आयोजित किया जाता है और ये की ओडीआई और टी ट्वेंटी के प्रारूप का एक टूर्नामेंट है। asiacup है जो है वो भारत ने सात बार अपने नाम किया है। यानी कि जब से इसका पहला जो टूर्नामेंट था वो सन उन्नीस सौ चौरासी में पहला टूर्नामेंट खेला गया था। एसीसी asiacup की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी और उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में पहला asiacup टूर्नामेंट खेला गया था। तो भारत ने अभी तक कुल सात बार asiacup अपने नाम किया है। तो अब हम उनके सन देख लेते हैं। तो सन उन्नीस सौ चौरासी में, सन उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे में, दो हज़ार दस में, दो हज़ार सोलह में और दो हज़ार अठारह में कुल सात बार भारत ने asiacup जीता है। वहीं इस सूची में दूसरे नंबर पर आता है श्रीलंका। पहले नंबर पर भारत है, भारत ने सर्वाधिक बार asiacup जीता है। दूसरे नंबर पर है श्रीलंका। श्रीलंका ने कुल छह बार asiacup अपने नाम किया है। श्रीलंका ने कब कब किया है? उन्नीस सौ छियासी में, संतानवे में, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ संतानवे, दो हज़ार चार, उसके बाद दो हज़ार आठ और उसके बाद दो हज़ार चौदह और उसके बाद दो हज़ार बाईस। इन छः सालों में श्रीलंका ने asiacup जीता है। और जो हाँ, और पाकिस्तान ने, पाकिस्तान ने अभी तक सिर्फ दो बार ही जीता है। पाकिस्तान ने जीता है सन दो हज़ार में और उसके बाद दो हज़ार बारह में, दो बार जीता है पाकिस्तान ने। तो ये और asiacup का जो पंद्रहवां संस्करण था, यानी कि इसके पहले का जो पंद्रहवां संस्करण था वो श्रीलंका ने जीत फाइनल में पाकिस्तान को पराजित करके जीता था। यानी कि जो इसके पहले जो हुआ था, चूँकि जो asiacup 2023 है ये सोलहवां सीजन है और ये इसका जो पंद्रहवां संस्करण था वो श्रीलंका ने जीता था।
इसके बाद अब हम इसके asiacup2023 की अब हम बात करें कि asiacup2023, जो asiacup2023 है वो आयोजित होने जा रहा है 30 अगस्त से 17 सितंबर को। 17 सितंबर को इसका फाइनल खेला जाएगा। और जो asiacup2023 है ये इसका सत्रह, सोलहवां एडिशन है, यानी कि सोलहवां संस्करण है asiacup2023। अब हम इसके मेजबान देश की हम बात करें कि इसका मेजबान देश कौन है, तो पाकिस्तान और श्रीलंका में ये मैच आयोजित किए जाएंगे asiacup के। तो मेजबान देश है पाकिस्तान और श्रीलंका। इस टूर्नामेंट में कुल 6 देश शामिल हो रहे हैं। कौन-कौन से देश शामिल है इसमें? भारत है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल। ये 6 देश हैं, ये इस टूर्नामेंट में शामिल है। और एक इंटरेस्टिंग बात ये है कि नेपाल जो है वह पहली बार इस बार asiacup खेलेगा। तो नेपाल का ये पहला मैच होगा asiacup में। और सबसे पहली बार यानी कि उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ चौरासी में यानी कि पहली बार ये मैच खेला गया था यूएई में। यूएई में आयोजित हुआ था और इस सीज़न में भारत विजेता रहा था, ये हम देख चुके हैं पहले ही। वहीं श्रीलंका इसमें दूसरे नंबर पर था। अब एक फैक्ट ये भी है कि अब दूसरी बार होगा, मतलब पाकिस्तान में ये मैच आयोजित किया जा रहा है, तो पाकिस्तान में इस बार सेकंड टाइम, asiacup आयोजित किए जा रहे हैं। इससे पहले साल 2008 में भी पाकिस्तान में asiacup का आयोजन किया गया था और उस सीजन में श्रीलंका विजयी रहा था। ये जानकर आपको एक आश्चर्य होगा कि भारत ने अब तक सिर्फ एक बार asiacup की मेजबानी की है। भारत ने अभी तक सिर्फ एक बार asiacup की मेजबानी की है और इस टूर्नामेंट की सबसे ज़्यादा मेजबानी की है बांग्लादेश में। बांग्लादेश में asiacup 6 बार हो चुका है, तो सबसे ज़्यादा मेजबानी की है बांग्लादेश ने। और इस बार का जो टूर्नामेंट है वो एक हाइब्रिड मॉडल में होगा। asiacup के 4 मैच पाकिस्तान, अ, और फाइनल समेत 9 मैच श्रीलंका में खेले जाएंगे। क्योंकि इसमें कुल 13 मैच आयोजित किए जाने हैं, तो उन 13 मैचों में से जो 4 मैच हैं वो होंगे, अ, जो 4 मैच हैं वो होंगे पाकिस्तान में और जो 9 मैच हैं वो होंगे श्रीलंका में, और फाइनल मैच भी श्रीलंका में खेला जाएगा।
और इसमें टीम इंडिया अपने सभी मैच श्रीलंका में ही खेलेगी और वह पाकिस्तान के खिलाफ 2 सितंबर को खेलेगी। और यह मैच कैंडी में आयोजित किया जा रहा है। चूँकि भारत के कुछ राजनीतिक कारणों के कारण भारत श्रीलंका भारत पाकिस्तान में मैच नहीं खेलेगी, उसके जो मैच आयोजित की जाएँगे वो सारे श्रीलंका में होंगे। नेक्स्ट अब हम जानते हैं कि टूर्नामेंट में छह टीमों को दो अलग अलग ग्रुपों में बांटा गया है। तो कौन कौन से, एक का नाम है ग्रुप ए, एक का नाम है ग्रुप बी। तो इस पूरे सीजन में छह टीमें शामिल हैं, तो भारत, पाकिस्तान, नेपाल ये ग्रुप ए में है, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और श्रीलंका ये ग्रुप बी में है। इस बार asiacup के मुकाबले पाकिस्तान और श्रीलंका में खेले जाएंगे और इसका जो पिछला संस्करण था वो यूएई में खेला गया था, ये हम देख चुके हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कि जो इंडिया की तरफ से जो एशियाई टीम में जो खिलाड़ी सेलेक्ट हुए हैं उनके बारे में कि कौन-कौन से खिलाड़ी खेलेंगे। तो asiacup के लिए भारतीय टीम का ऐलान हो चुका है। केएल राहुल और श्रेयस अय्यर की टीम में वापसी हुई। दोनों पिछले काफ़ी समय से चोट की वजह से बाहर थे, अब दोनों की वापसी हुई। वहीं जसप्रीत बुमराह, प्रसिद्ध कृष्णा भी वनडे टीम में वापसी कर रहे हैं, ये दोनों भी चोटिल थे। तिलक वर्मा इस टीम में एक नया नाम जुड़कर जुड़े हैं जो हमें देखने को मिला है। और अजीत अगरकर की अगुवाई वाली चयन समिति ने तिलक को चुनकर चौंकाया। उन्होंने हाल ही में वेस्ट इंडीज दौरे पर टी ट्वेंटी डेब्यू किया था। इन्होंने हाल ही में भी बी, टी जो टी ट्वेंटी वेस्ट इंडीज के साथ हुआ था भारत में, उसमें इन्होंने डेब्यू किया था। और एच आई और इसमें कुल जो समिति ने कुल 18 खिलाड़ियों को चुना है। कुल 18 खिलाड़ी सेलेक्ट हुए, जिनमें से 17 मेन खिलाड़ी हैं और 18वें नंबर के यानी कि संजू सैमसन बैकअप के तौर पर सेलेक्ट किए गए हैं। जो संजू सैमसन है वह विकेट कीपर होंगे और युजवेंद्र चहल को इस टीम में से बाहर कर दिया गया है। इस टीम के जो कप्तान होंगे वो होंगे रोहित शर्मा और जो उप कप्तान होंगे उप कप्तान होंगे हार्दिक पांड्या। हार्दिक पांड्या उप कप्तान होंगे। वह टी ट्वेंटी फॉर और ये जो हार्दिक पांड्या है वह भी पिछले टी ट्वेंटी फॉर्मेट का भी नेतृत्व कर चुके थे। इस बार एक बार हम इन खिलाड़ियों को देख लेते हैं। एक है रोहित शर्मा, दूसरे नंबर पर शुभमन गिल, तीसरे नंबर पर विराट कोहली, चौथे पर श्रेयस अय्यर, पांचवें पर केएल राहुल, छठवें पर हैं सूर्य कुमार यादव, सातवें पर तिलक वर्मा, आठवें पर ईशान किशन, नौवें पर है हार्दिक पांड्या, फिर है रविंद्र जडेजा, फिर है अक्षर पटेल, फिर हैं शार्दुल ठाकुर, फिर है जसप्रीत बुमराह, फिर है मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, कुलदीप यादव, प्रदेश कृष्णा और संजू सैमसन। ये 18 खिलाड़ी खेलेंगे asiacup और जिनमें से ये संजू सैमसन है ये बैकअप के तौर पर खेलेंगे इस बार asiacup में। और बीसीसीआई ने साफ पहले ही साफ कर दिया था कि जो भारत है asiacup खेलने पाकिस्तान नहीं जाएगा, इसलिए जो भारत के जो सारे मैच हैं वो अब श्रीलंका में ही होंगे। भारत के सभी मैच श्रीलंका में ही आयोजित किए जाएंगे। तो ये था आज का हमारा asiacup पर वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Thank you.